दमश्कार दोस्तों अक्सर देखा जाता है कि हम लोग महनत बहुत करते हैं लेकिन महनत करने के बाद भी हमारे आमधनी में से कुछ भी नहीं बसता है जिसकी वज़ा से हमें बहुत जाला प्राब्लम होती है यदि आप चाहते हैं कि आपकी महनत की दिन दुगनी चार्चावनी हो और आपको पैसे संबधित कोई भी परिशानी ना हो तो उसके लिए लेकर आए हूँ कुछ आसान से उपाए जिससे कि आपकी जो भी बैपार कर रहे हैं या फिर बिजनस कर रहे हैं दिन दुगनी चार् पौधा जोड़ लीजिए उसमें जामनी करर के फूल वाले पौधे आप अपने घर में लगा सकते हैं वहें आपके घर में बहुत जादा बेनिफिट लेकर आ सकता है खुस्बू के साथ साथ आपके जीवन को भी सोभागे से पदल देगा नमबर तो यदि आप तिजोरी रखने की विवस्ता कर रहे हैं तो तिजोरी रखने की विवस्ता ऐसी करें कि जब भी आप तिजोरी का गेट खुले तो वहें उत्तर दिशा में ही खुले क्योंकि उत्तर दिशा को बेर भगवान की माली जाती है और यदि आप benefit चाते हैं अपने धन में तो उसकी लिए ज़रूरी है कि आप तिजोरी को ऐसी ही जगा रखें नमबर तीन यदि आप तिजोरी रख रहे हैं और उसके उफर कोई भी ऐसा वर्फ न लगाएं जिससे कि तिजोरी पर ही उसकी रोशनी पड़ें क्योंकि ऐसा करने से आपके तिजोरी के अंदर जो भी धन रखा होगा उस पर लाइट पड़ने से आपका धन काफी हद तक कम हो सकता है नमबर चार यदि आप अपने में गेट पे थोड़ी सी देखबाल करें साफ सुत्रा रखें और अपने नेम प्लेट की भी ध्यार रखें यदि आपके घर के बाहर नेम प्लेट लगा रखी है तो उसकी भी सफाई पर ध्यार दें उसके आज़ पर जाला ना हो और नेम प्रेट को भी ऐसा रखना चाहिए ताकि लगे कि आपका ही घर है यदि आपके घर में साफ सफाई का ध्यान रखा जाता है तो माता लक्षमी भी आपके घर पर प्रवेश करती है यदि आपके घर के खिर्की दर्वाजी है और उस पर आपने कांच लगवा रखा है यदि कहीं सी कांच टुटा हुआ है या फिर चटक रहा है तो उसे जल्दी ही बदलवा दीजिए ऐसा करने से भी आपके घर में दिन दुगनी राच्चोगनी का मौका में सकता है तो यह है कुछ आसान से उपाई जी ने आप करने से आपको दिन दुगनी राच्चोगनी बिजनस पे प्रॉफिट होने बारा है